पूरा पर बेस दे जब तक बैक्टर कि लेड नहीं होगा आपको रिलेटीव मोशन अपका क्लिए नहीं होगा ठीक है तो रिलेटीव मोशन एक्ट्वल में जैसे आप लोगों को पता है आप लोग देख रहे हो कि जैसे गाडी मूव कर रही है यह कुर्सी जो है रेस्ट पर लोग लोग बखे यह थहा थो कोई भी मोशन होता वह एपस्ट नहीं होता नो मulsर ली को मतला आप ऐसा नहीं बोल सकते कि यह गुप्लीटली राइस पर रहे हो यह फिर गुप्लीटली मोशन हर मोशन डिपेंड करता है अब्जर्वर पर कि हम लोग उस चीज को अब्जर्व कहां से कर रहे हैं तो नो मोशन no motion is absolute कोई motion absolute नहीं है इट डिपेंड्स ऑन observer यह observer पर डिपेंड करता है अब रिलेटिव वेला सुटी को कैसे लिखते हैं हम लोग जैसे मालो एक पार्टिकल है relative displacement is a displacement of a with respect to b इसको हम लोग लिखते है xa vector minus xb vector velocity of a with respect to b हम लोग लिखेंगा velocity of a with respect minus velocity of b अच्छा इसका मतलब क्या है velocity of a with respect to b का मतलब कि मैं b से खड़े होकर a को देख रहा हूँ velocity of a with respect to b मतलब मैं कहां पर बेठा हूँ b के अंदर बेठा हूँ मैं b हूँ और मैं देख रहा हूँ किसको मैं देख रहा हूँ उसको बोलें velocity of a with respect to b उसी तरह से acceleration of a with respect to b acceleration of a minus acceleration of b यहाँ पर धिहान लगाना सब बेक्टाय शाइन लगाए मैंने यह सर्टेख के अब थ्वड़ से और हम लोग समझते है इसको कि जैसे माल लोग नमबर लाइन है यहां पर जीरो यहां पर position लिख दें 1, 2, 3, 4, 5, मालों यह meter में minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 अब यहां पर अलग-अलग particle लेते हैं आ पर अपर यहां पर लेता हूँ, बी particle में लेता हूँ, यहां पर सी particle में यहां पर लेता हूँ, अलग-अलग A, B, C पार्टिकल लेलिया मैंने ए इस तरफ मूफ कर रहा है कितनी स्पीड से इस स्टेंड पर थ्री मीटर पर सेकेंड से और सी मूफ कर रहा है किते स्पीड से फार मीटर पर स्टैंड से तो अभी अगर मैं पूछू अभाट इस दा डिस्प्लेसमेंट ओफ ए इस अ इट्रेट्थो डी का डिस्प्लेस्मेंट fourteen क्या होगा को क्या मौल गई अिस कंडीशन पर अभी ए और बी की पोजिजट्वेक्टर में कितना X A with respect to B, X A, position of A with respect to B, displacement of A with respect to B, क्या होगा? X A vector minus X B vector. X A कितना है? तो आपको पता है कि यह जो X axis है, इसको मैं लिखता हूँ, I cap, यादो आपको. तो अभी X A कहां पर है? माइनस 4 I cap पर है. तो X A vector कितना हो जाएगा? आपका minus 4 I cap. minus X B vector, X B की position क्या है? माइनस पर है. तो मैं लिखूँगा minus I cap. तो minus 4 I cap, यह minus minus plus हो जाएगा. कितना हो जाएगा आपका? minus 3 I cap. आया समझ में यह? Yes, sir. Yes, sir. Divya? Yes, sir. अगर मैं पुछू, बता हो, position of A with respect to C क्या है? displacement of A with respect to C क्या है? तो क्या बुलो गया? position of A with respect to C क्या है? Sir, minus 4 I cap. minus 5 I cap. minus 9 I cap. समझे इसका मतलब? Yes, sir. मैं कहां पर बैठके किसको देख रहा हूँ? C, C से A को देख रहा हूँ. C पर बैठा हूँ और A को देख रहा हूँ. A मेरे किस तरफ है? लेप्स की तरफ है? Yes, sir. तो लेप्स की तरफ क्या होगा? negative? Yes, sir. अब अगर मैं पूछू इस स्टेंग पर velocity of A with respect to B कितना है? velocity of A with respect to B कितना है? तो चाह होगा है? velocity of A minus velocity of B. Sir, 5 meter per second. 5 meter per second. 5 I cap. Very good. A देखो, A किस तरफ जा रहा है? A जा रहा है प्लस X की तरफ. तो A की velocity लिखूँगा मैं 2 I cap प्लस में लिखूँगा. क्योंकि प्लस की तरफ जा रहा है? B की velocity. माइनस ये फॉर्मूले का माइनस. B की velocity कितनी? माइनस 3 I cap. तो कितना आजाएगा ये? 5 I cap. 5 I cap. 5 I cap. 5 I cap. तो किस पे बैठ के किसको देख रहा हूँ मैं? Sir, B पे बैठ के A को देख रहा हूँ. तो B पर बैठूँगा और A को देखूँगा, ये दोना इस दूसरी के पास आ रहे हैं. तो मुझे असरा किया कि A मेरे पास कितनी स्पिट से आ रहा है? 5 मिटर पर सेकंड से. 5 I. 5 मतलब दो अपोजिट में इस तरह से आते हैं, तो उन्ती वैलस्विटी क्या हो जाती है, जुड़ जाती है. अगर एक के रस्पेक्ट में दूसरी की वैलस्विटी देखूँगे, तो बूच ज़्यादा दिखी कि आपको. आप लोग सड़का जब जाते होंगे, वाइवे बगेर पी. यई सामने से जो कार आ रही है, वो कितनी तेरी से आपके पास से निकलते हैं. देखा क्या? अपकी गाड़ी जा रही है, तो सामने से कार आ रही है. तो second में पार हो जाती है, मतलब चुटकी बजाते हैं, गाड़ी निकल जाती है, और जब हम किसी कार को और ट्रक को, तो उसमें टाइम लगता है थोड़ा? Yes, sir. तो जब हम सेम डारेक्शन में जाते हैं, तो वेलसिटी एड होती है, एक के रेस्पेक्ट में दूसरी के वेलसिटी किती हो जाएगी, दूनों का एडिशन हो जाएगा. अभी बात समझ में? Yes, sir. अगर मैं पुछू, वेलसिटी आफ सी, A with respect to C, निकाल के बता हो, वेलसिटी आफ एड रस्पेक्ट तो C, Minus 3 I cap meter per second. Minus 3 I cap meter per second. Meter per second. Yes, sir. ठीके, तो वेलसिटी आफ एक इतना आपका, यह पॉजिटीव के तरफ जा रहा है, तो मैं लिखूंगा, 2 I cap, Minus, और C, C b पॉजिटीव के तरफ जा रहा है, तो इसको भी मैं लिखूंगा, पॉजिटीव में 5 I cap, तो यह आजाएगा, Minus 3 I cap. इसका क्या मतलब है, कि अगर मैं C पर बैठ कर, A को देखूंगा, तो A मुझसे पास आ रहा होगा, और दूर जा रहा होगा? Sir, दूर जा रहा होगा. Minus 3 है, तो इदर इस दूर जा रहा होगा, क्योंकि इसकी वेलसिटी जादा है, जाएगी, तो दूर जाता होगा, तो दूर जाता होगा, दिखीगा. आजी बात समझ में, कोई किसी को डाउट, चलो आगे देखो, मान लोग, x-y plane ले ऐसे मैंने, इदर x और यह y, इसमें तो क्या था, वन डी मुशन था, पार्टिकल के वल x डाउट में जा रहा था, अब जो रही नीए पार्टिकल x में ही जाए, या पी y में ही जाए, पार्टिकल दोना तरब भी तो जा सकता है, तो हमारा पार्टिकल ऐसे जा रहा है, x और y में, कितना एंगल पर जा रहा है, 37 degree के एंगल पर जा रहा है, वेलोसिटी लेलोस की, 10 मीटर पर सेकंड, यह क्या है, A की वेलोसिटी, वेलोसिटी ओफ A, जो A है हमारा, वो 10 मीटर पर सेकंड जा था, 5 मीटर पर सेकंड से जा रहा है, तो हमें फाइन करना है, यहाँ पर फाइन, वेलोसिटी ओफ A, वित रैस्पेक्ट तो B, कैसे फाइन करो रहे हैं? सर इस पर हम पॉस और वो लगाएगे, जो जिससे बना रहा है वो, फाई आई कॉस, 57 डिग्री होगा पहला, तो आप लोगों को मैंने, कंपोनेंट निकाला सिखाया जभी, यह जो A है, A X में जा रहा है, Y में जा रहा है, यह दोनों तरफ जा रहा है, दोनों तरफ जा रहा है, तो A, X की तरफ भी मूव कर रहा है, और दोनों वेसे वी-वी, जो B हो भी X की तरफ भी मूव कर रहा है, तो X की तरफ कितनी वेलोसुटी से जा रहा होगा, और Y की तरफ कितनी वेलोसुटी से जा रहा होगा, यह मैंने आपको पहले ही बता है था, मालो जैसे एक बॉड़ी है, यह 10 न्यूटन का फोर्स लगा रही है, कितना एंगल पर, 37 डिगरी के एंगल पर, तो यह फोर्स एक्स में भी लग रहा हो और Y में भी लग रहा है, तो X में कितना लग रहा है, याद रखो, जिससे दो एक्सिस है, एक तो Y हो गया, एक एक्स हो तो 5 तू जा 10, 4 तू जा कितना हो जाएगा, एक, उसी तरह से इस 10 का इस तरफ कंपोनेंट क्या हो जाएगा, 10 साइन 37, और साइन 37 की वल्लू क्या होती है, 3 बाई 5, 5 तू जा 10, तो उपर आएगा कितना, 6 न्यूटन, मतलब यह 10 न्यूटन लग रहा है, इसका X की तरफ ल 6 न्यूटन, आई बात समझ मैं, उसी तरह से अगर मैं इस 10 का कंपोनेंट करूं इस तरह, तो यहां पर आएगा 10 को स 37, और 10 का Y की तरफ कंपोनेंट आएगा कितना, 10 साइन 37, दिव्या, सर, दिव्या, सर, पूचो, सर, तो इन दोनों को एड़ करेंगे या फेर क्या करेंगे ऍसंदे, उसी बता रहा हो, बता रहा हो, बता रहा हो, बता, अध्या आपको समझ में आये, येस सर्, ये करना आता है ना, कंपोनेंट निकालना, येस सर्, फीक है, तो देखो, ये hey प्लास X की तरफ तो यह आएगा 6, 6 meter per second तो A की velocity को मैं वेक्टर form में कैसे लिखूँगा V है वेक्टर कितना है, A किस तरफ, plus X की तरफ minus X की तरफ plus X की तरफ लिखूँगा 8 I cap और यह वाला component कितना है, 6 तो क्या लिखूँगा, plus करके, plus 6 X, J cap, क्या यह समझ में आया? बिख विजए? यह सर् उसी तरह से B का component करूँगा V B का इस तरफ component कितना हो जाएगा V B cos 53 और V B का इस तरफ component क्या होगा V B sin 53 V B की वैलू कितनी? 5 cos 53 कितना होता है? 3 by 5 cos 53 3 by 5 3 by 5 3 by 5 तो 3 आजाएगा और V B sin 53 होता है 4 by 5 तो इस तरफ component आजाएगा 5 4 तो X की तरफ component आए 3 और Y की तरफ component आए कितना? 4 तो V B vector मैं लिखूँगा 3 I cap plus 4 J cap यह चीज़ समझ मैं ही? अब मुझे निकालना है velocity of A with respect to B velocity of A with respect to B हम लोग लिखेंगे V A vector minus V B vector V A vector की value लिखो 8 I cap plus 6 J cap और V B vector की value लिखो 3 I cap plus 4 J cap solve करेंगे इसको 8 minus 3 I से I minus होगा और J से J solve होगा के बल 8 I cap minus 3 J cap कितना होजाएगा? 5 I cap और 6 I cap minus 4 J cap कितना होजाएगा? 2 J cap 2 J तो velocity of A with respect to B आएगा आपका 5 I cap plus 2 J cap आया समझ मैं? यह सर्थ ठीक है? चलो आगे देखो मैं यह तो बता ही चुका हूँ फिर देखो इधार रब कर रहा हूं इसको यह से रिकॉर्ड भी हो रहा है तो आप लोगों को इसका रिकॉर्ड एड लेक्टर भी मिल जाएगा जो रिकॉर्ड कर रहा हूं अच्छी नहीं होगी लेकिन आप लोगों ने क्या क्लास अटेंड कर रहे तो आप लोगों को पता चल रहा है कि यहां पर इस पॉइंट में ने क्या लिगा तो पहले किए घजा गए वेलसरिटी से तो दोनों की वैलसरिटी यह अपी दोनों आपोजीट में जा रहे है पिए और वीबिग धֵあ तो दोनों की केस में दोनों की वेलोसिटी अपोजिट है, यह दोनों एक जुसरे के पास आ रहे ही, दोनों एक जुसरे से दूर जा रहे है, तो दोनों की केस में वेलोसिटी क्या होगी, वेलोसिटी ओफ A with respect to B, क्या हो जाएगा बता हो, दोनों की वेलोसिटी एड हो कि कि और सेम् डिर tale जाई horses इस जारे सेम्ट में या ऐसे भी जा सकती है के वीज़ी दौनों सेम्टरेक्षन में राइस की तरफ तो है और टोसुश् Cell होगा वीए बी यह होगा वीए का मैगनिट्यूड वीए माइनस वीबी या फिर वीए माइनस वीबी यहां पर मैंने लिखी है आपको इसकी वैलू पॉजिटिव आनी चाहिए आई बात समझ में यह सर्फ जो बड़ा होगा उसमें से माइनस कर देंगे जिसकी स्पीड जाजा हुए उसमें से माइनस कर देंगे चलो एक और कोशन देखो अब आए परसुन है अब परसंग ए मुव टो इस 10 मिटर पर सेप्ट एक परसंग है अब पर संग मुव तुवाड्ज एस्ट तुवाड्ज एस्टेट आट 10 meter per second एक आदमी है person A यहाँ पर A लिखना एक आदमी है A जो east की तरफ जा रहा है 10 meter per second है दिखना है आप लोगों को and another person B moves towards south and another person B एक दूसरा आदमी है person B वो किदर जा रहा है south की तरफ जा रहा है move towards south कितनी speed से at 20 meter per second 20 meter per second से जा रहा है तो हमें find करने ही कि B की velocity a के respect में क्या होगी find velocity with direction find velocity of B find velocity of B with direction direction भी बताने हम को अर सीन बाई A अर सीन बाई A अगर B को देखेगा तो B किस तरफ जाता हो नज़र आएगा और कितनी speed से जाता हो नज़र आएगा यह हमें बताना है कैसे करेंगे हम लोग पहले यहां पर direction बनाएंगे ठीक है direction देखो कैसे इस तरफ क्या होता है इस तरफ होता है east इस तरफ east लेते हैं हम लोग इस तरफ west ऊपर लेते हम लोग north इस तरफ हम लोग लेते हैं south तो A जो है वो किदर move कर रहा है east की तरफ जा रहा है कितने speed से velocity of A कितनी speed से जा रहा है 10 meter per second से जा रहा है और B कहां पर जा रहा है south की तरफ B जा रहा है नीचे VB कितना है VB VB है आपका 20 meter per second अगर मैं इसको vector में लिखू तो vector में कैसे होगा क्या यह i cap होता है i cap अली line और यह j cap को represent करता है तो VA बराबर क्या होगा i or j में VA equal to looking होगा मैं क्या प्लस x की तरफ जा रहा है तो क्या इसको मैं लिखूँगा 10 i cap और VB को लिखूँगा VB को क्या लिखूँगा जल्दी बोलो नीचे जा रहा है तो इसको लिखूँगा मैं minus 20 i cap अब मैं किसको देख रहा हो कहां से सर B को A से B को देख रहा है मुझे velocity of B निकालनी है seen by A मतलब मैं A पर बैठा हूँ और B को देख रहा हूँ तो मुझे निकालना है velocity of B with respect to A तो क्या होगा ये VB vector minus VA vector तो VB vector VB कितना है value रखो minus 20 j cap minus VA vector VA vector कितना है आपका ये plus 10 i cap है लेकिन formula का minus आएगा तो minus 10 i cap अब इसको represent करो minus 20 j cap किदर होगा और minus 10 i cap किदर होगा इन दोनों vector का resultant इनका resultant ही VBA होगा बात समझ में आई इनका resultant ही अपका VBA vector होगा ठीक है तो देखो इसको कैसे represent करेंगे minus 20 j cap किदर होगा नीचे की तरफ 20 और 10 i cap 10 i cap किदर होगा 10 i cap किदर होगा इस तरफ minus 10 i cap बोल रही है यह सर तो इन दोनों का resultant किदर आएगा पैंदोग्राम लोग से यह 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 क्या यह सर यह आपका होजागा VAB और VAB की value कैसे निकालोगे दोनों vector के बिच में अंगल कितना 90 90 तो VAB बराबर हो जाएगा A का square plus B का square 10 का square plus 20 का square 10 का square plus 20 का square 10 का square 100 under root 500 under root 500 10 root 5 meter per second अभी बात समझ में एजियस सब सर डाइरेक्षन कौンसी कोगी तो कि इसमें डाइरेक्षन बताथे अब मुझे direction निकालनी है तो डाइरेक्षन किसे निखलो निखे बाला south होता ने वे वाड़ होता है आप यह वाला निकालोगा चलो यह वाला अंगल निकाल सकता हूँए इस फिगर को वापस बनाता हूं इधर मैं नीचे है 20, इधर है 10 resultant आया इस तरफ यह एंगल में थीटा बोल दिया यह थीटा निगाला यह 20 तो यह भी 20 होगा यह सर्ट इस ट्राइंगल में देखेंगे राइंगल ट्राइंगल बन रहा है यह बेश हो गया, यह पर्पेंडिकुलर हो गया तो ट्राइंगल बड़ा होता तैन इनवर्स टू तर ये तुछी टा मिला हां तैन इनवर्स टू साउथ और वेस्ट यह डारेक्शन हो गई साउथ और वेस्ट का मतलब है सही लिखाया मैंने सर डारेक्शन ऐसे लिखते है हां सभीट और गारेक्शन गई हां बेटा डारेक्शन वेस्ट नहीं लिख सकते है मैं साउथ वेस्ट का मतलब होता है सौटीफ डिग्री पर ओके सर इस जैसे नॉर्ट इस वोहला मैंने जैसे जो एस्ट है यह वेस्ट है यह नॉर्ट है यह south है, मैंने बोला north east, north east बिल्कुल 45 degree पर, और मैंने इसे बोला, कि यह 37 degree पर जा रहा है, तो मैं इसको कैसे बोलूँगा, 37 degree, north of east, north of east, north of east, east से north की तरफ 37 degree, तो यह angle जो आया हमारा, south की तरफ आया, कहां से, west से, तो मैं लिखूँगा, south of west, आई बात समझ में, यह सर, कोई डाउड, नो सर,